Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है monogamy. तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इस वर्ड के दो Pronounciation होते हैं, पहला monogamy और दूसरा monogamy. तो इसके दोनों ही Pronounciation बिल्कुल ठीक हैं, तो आपको जो सुटेबल लगे आप इसे वैसे प्रोनाउंस कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं monogamy का मतलब। तो फ्रेंड्स, monogamy का हिंदी मतलब होता है एक पत्नीत्व या फिर एक पतित्व। सिंपल लैंग्वेज में अगर कहा जाए तो monogamy का मतलब हुआ एक समय में केवल एक ही व्यक्ति से विवाह करने की प्रथा। इसे एक विवाह प्रथा भी कहा जाता है। अब देखते हैं इसका English meaning. The meaning of this word monogamy is the fact और custom of being married to only one person at a particular time. In simple language we can say that monogamy is when you are married to or in a sexual relationship with one person at a time. तो I hope आपको monogamy का मतलब समझ में आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब लोग जानते होंगे कि पहले हमारे हिंदू धर्म में एक से ज़्यादा शादी मान्य थी, लेकिन सन 1955 के बाद जब hindu marriage act आया तब एक से ज़्यादा शादी को ऑफेंस माना गया और इस एक्ट ने monogamy को सपोर्ट किया, यानी कि एक से ज़्यादा शादी को अमान्य बताया गया और कहा गया कि सिर्फ एक ही शादी मान्य होगी, यानी कि एक समय में केवल एक ही व्यक्ति से विवाह करने की प्रथा सामने आई। इसकी पूरी जानकारी हम देखेंगे जब हम hindu marriage act 1955 को पढ़ेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको monogamy का मतलब समझ में आ गया होगा। तो मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तो अपना साथ बनाए रखिए इस चैनल के साथ और इस चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। Please like, comment and share the video. Thanks for watching.